आंखों के असाध्य रोगों से छाते मानव जीवन में अंधियारे हैं। असाध्य को साध्य बनाकर हम फैलाते जीवन में उजियारे हैं।
मेरा नाम अभिजीत नायक है।
परेशानी है आपको?
मेरा परेशानी है दूर का चीज़ कम दिखता है।
नायक जी, आपका पेरिफेरल विजन चार्ट है राइट आंख का, और राइट आंख में आप देख रहे हो कि आपका पेरिफेरल विजन काफी सुकड़ गया है। अपर साइड पे दो इंच, नीचे वन पॉइंट थ्री इंच, ऊपर दो इंच, लेफ्ट हैंड साइड पे वन पॉइंट सेवन इंच मात्र बचा है। आम इंसान में करीब करीब ट्वेंटी इंच होता है। आपको सड़क में चलने में, गाड़ी चलाने में प्रॉब्लम तो होती होगी, स्पीड ब्रेकर, गड्ढे वगैरह देखने में भी दिक्कत होती है,
दिखा हाँ, दिन में दिखाई कम देता है, मगर रात में लाइट के वजह से दिखाई देता
सीढ़ी चढ़ने उतरने में
होता होता है।
होता है, पर ज्यादा नहीं होता।
नहीं।
अभी बैलेंस करके चढ़ जाते हो, उतर जाते हो।
हाँ, नए जगह पे भी होता होता है, मगर थोड़ा थोड़ा।
कोई नई जगह पे
फिर चलने में इतना ज़्यादा तकलीफ
थोड़ा गाड़ी चलाने में तकलीफ होता है, भीड़ भाड़ में आपको टक्कर होने का डर लगता है क्या?
होता तो है। नहीं नहीं।
साइड से क्या निकला ऐसा कुछ नहीं?
नहीं।
लेफ्ट आंख से क्या दिखता है? नायक जी, आपका पेरिफेरल विजन चार्ट है लेफ्ट आंख का, और लेफ्ट आंख में विजन राइट आंख से बहुत ज़्यादा सुकड़ गया है। तीन डायरेक्शन में, ऊपर नीचे, और आपके लेफ्ट साइड में ज़ीरो पॉइंट सेवन इंच बचा है और राइट हैंड साइड पे ज़ीरो पॉइंट सिक्स इंच ही मात्र बचा हुआ है।
हाँ।
नॉर्मल इंसान का ये ट्वेंटी इंचेस होता है।
हाँ।
हम प्रयास करेंगे कि आपकी ज़िंदगी में जो भी परेशानी आ रही है वो ठीक हो और आप पुनः अपना वर्किंग काम शुरू कर सकें। ठीक, लगभग आधा हो गया है।
हाँ।
कहाँ कहाँ दिखाया आपने,
हमने तो बहुत जगह पर दिखाया है।
बताएंगे कहाँ?
हाँ, पहले हम जब छोटा था तो हमारे गांव के बगल में एक डॉक्टर रहता था, उसको दिखाता था हम। फिर दिखाया कोलकाता पर दिशा हॉस्पिटल पे।
हम्म,
फिर दिशा पर कुछ दिन दिखाने के बाद हमने गया चेन्नई शंकर नेत्रा नेत्रालय।
ठीक है।
शंकर नेत्रालय दिखाने के बाद वहाँ पर बोला था जो मुझे लो विजन का प्रॉब्लम है, पावर रहेगा मगर कुछ दिन बाद थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट होगा।
क्या बोला उनने वहां पर? लो विजन। हाँ। हाँ,
उसके बाद हम पावर चे, चेंज करते करते हमको एक लो विजन डॉक्टर का मालूम पड़ा। फिर हमने एक लो विजन डॉक्टर को दिखाया। फिर वहाँ पर मुझे लगता था कुछ इम्प्रूवमेंट हुआ था। फिर वहाँ पर या हम पावर चेंज करते थे, वहाँ उसको भी उसको ही दिखाते थे और फिर आपके पास आया।
तो लो विजन ऐड लेने के बावजूद आपकी रोशनी बढ़ी नहीं
थोड़ा सा मुझे लगता है थोड़ा सा बढ़।
आपको लगा लग रहा है, लेकिन अभी यहाँ पेरिफेरल विजन काफ़ी कम है, दोनों आंख का कलर विजन कम है।
हाँ। हाँ।
लेफ्ट आंख में आप मात्र तीन।
Pigmentosa, इसमें आंखों के पर्दे व नसों में खराबी आ जाती है। रात्रि में कम दिखाई देने से इस रोग की शुरुआत होती है और जीवन अंधकारमय हो जाता है।
प्रभावी रूप से करने के लिए डॉक्टर Rishabh Jain ने बीड़ा उठाया।
नायक जी बहुत बहुत बधाई हो आपको, पहले कोर्स के बाद ही ट्रिमेंडस रिलीफ आया है पेरिफेरल विजन में। अपर साइड में आपका टू इंच था, वो बढ़ के थ्री इंच हो गया है। आपके लेफ्ट हैंड साइड पे वन पॉइंट सेवन इंच था, वो बढ़ के थ्री इंच हो गया है। लोअर साइड पे आपको वन पॉइंट थ्री इंच था, वो थ्री इंच हो गया है। और राइट हैंड साइड पे वन पॉइंट फाइव इंच था, वन पॉइंट फाइव से टू पॉइंट सिक्स इंच हो गया है। Near about hundred percent improvement आपको पेरिफेरल विजन में राइट आंख में भी आया है। दूर की नजर पड़ी, कलर विजन भी डबल हुआ और पेरिफेरल विजन में भी डबल हंड्रेड परसेंट का आपको इम्प्रूवमेंट है मात्र सात दिन में। नायक जी बहुत बहुत बधाई हो। ट्रिमेंडस रिलीफ जैसा आपको राइट आंख में फर्क आया उसी तरह से आपको लेफ्ट आंख में भी फर्क आया है। देर बाद होगा, कहीं पर इलाज कराया तो इम्प्रूवमेंट हुआ नहीं हुआ था।
नहीं हुआ।
कितने साल इलाज कराया आपने?
हम तो लगभग ट्वेल्व थर्टीन साल से इलाज करवा रहे हैं।
चौदह सालों से आप इलाज करा रहे हैं, कहीं से कोई फायदा नहीं हुआ। तो ये ट्रिमेंडस फायदा आपको कहाँ हुआ चौदह साल बाद?
डॉक्टर Rishabh Jain के पास।
डॉक्टर Rishabh Jain का हॉस्पिटल कहाँ है?
हाँ, उज्जैन पे।
उज्जैन, मध्य प्रदेश, है ना।
हाँ।
तो ये आपको जो अपर साइड में पहले तीन डायरेक्शन में ऊपर नीचे और आपके लेफ्ट साइड में जीरो पॉइंट सेवन इंच बचा है और राइट हैंड साइड पे जीरो पॉइंट सिक्स इंच ही मात्र बचा हुआ है।
हाँ।
आपको मात्र जीरो पॉइंट सेवन इंच दिखा करता था, वो तीन इंच हो गया। तो चार गुना आपकी रोशनी बढ़ी ऊपर की साइड। आपके तीन डायरेक्शन में ऊपर नीचे और आपके लेफ्ट साइड में जीरो पॉइंट सेवन इंच बचा है और राइट हैंड साइड पे जीरो पॉइंट सिक्स इंच ही मात्र बचा हुआ है।
हाँ।
लेफ्ट हैंड साइड पे भी आपको zero point seven five inch दिखा करता था, वो बढ़ के टू पॉइंट फाइव इंच हो गया है।
हाँ।
तीन डायरेक्शन में ऊपर नीचे और आपके लेफ्ट साइड में जीरो पॉइंट सेवन इंच बचा है और और लोअर साइड में भी जीरो पॉइंट सेवन इंच का टू पॉइंट फाइव इंच हो गया है।
हाँ। हाँ।
तो तीन गुना से ज़्यादा आपको रोशनी बढ़ी है दो डायरेक्शन में और राइट हैंड साइड पे जीरो पॉइंट सिक्स इंच ही मात्र बचा हुआ है।
हाँ।
और आपके राइट हैंड साइड पे मात्र जीरो पॉइंट सिक्स इंच दिखता था, वो बढ़ के टू पॉइंट वन इंच हो गया है।
हाँ।
तीन गुना से ज़्यादा सारी डायरेक्शन में आपको रोशनी बढ़ी।
हाँ।
बहुत सारी बधाई हो आपको। आपके जीवन में इसी तरह पेरिफेरल विजन बढ़ता रहे और आप उस चीज का जो जिंदगी में परेशानी आ रही है वो आपकी खत्म होती चली जाए।
ठीक।
कांग्रेचुलेशन, बधाई हो। खुशी लग रही है, अच्छा लग रहा है।
हाँ।
अब आप अपने शरीर के भाई बहन जो सूरदास होते चले जा रहे हैं, दिन पे दिन जिनकी रोशनी खत्म होती जा रही है, उन लोगों से क्या कहेंगे?
हाँ, मैं यही कहूँगा कि यहाँ पर आए और ट्रीटमेंट कराए Dr Rishabh Jain के पास। ये मध्य प्रदेश उज्जैन पे है,
उज्जैन शहर में हॉस्पिटल है और आप सभी के तमाम लोग जो बड़े बड़े अस्पतालों में दिखा चुके हैं, दिशा हॉस्पिटल, शंकर नेत्रालय और भी छोटे बड़े हॉस्पिटल दिखाए हैं, जहां आपको कहा गया था इलाज संभव नहीं है या कुछ थोड़ा बहुत फर्क होगा तो उसमें बहुत टाइम लगेगा, लेकिन इलाज करने के बावजूद आपकी रोशनी कम होती चली गई और परेशानियां जिंदगी में बढ़ती चली गई।
शंकर नेत्रालय। हाँ। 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 हाँ,
आप कलर ब्लाइंड भी हो गए और आपका पेरिफेरल विजन भी काफ़ी सुकड़ गया और आपका डिस्टेंस विजन भी खत्म सा हो गया था।
ठीक।
और ये सभी चीज़ों में आपको फ़ायदा हुआ, उसकी बहुत सारी बधाई। आप सभी के जो दूसरे भाई बहन जो जिनकी आंखें जाती जा रही हैं, खत्म होती जा रही हैं, क्या उन लोगों को भी यहाँ फ़ायदा हो सकता है?
हाँ, फायदा तो हो।
तो आप उनसे क्या कहेंगे?
जो ऋषभ जैन के पास आए उज्जैन पे और यहाँ पे ट्रीटमेंट कराए।
तो बहुत बहुत बधाई आपको, आपके परिवार को, क्योंकि आप खुद दुखी थे, आपका परिवार पूरा परेशान था।
हाँ, thank.
एक जवान बच्चे की जब रोशनी खत्म होती जाती है तो परिवार में काफ़ी गम का माहौल, दुख का माहौल हो जाता है। वो आपके दुख के बादल छटे और आप कॉन्फिडेंटली अपनी जो आपने इमेजिन नहीं किया होगा।
देश के दिल मध्य प्रदेश के मध्य में बसा उज्जैन नगर है। उज्जैन के मध्य एक हॉस्पिटल है।
पटनी बाजार में।
जी हाँ, उज्जैन नेत्र चिकित्सालय eye रीडेवलपमेंट सेंटर।